तो नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel pharma MCQ hub पे। दोस्तों UPSSSC pharmacist से होम्योपैथ के तीन सौ सत्तानवे पोस्ट पर जो है विज्ञापन जारी हो चुका है, जिसका आप लोगों का मैं आप लोगों को वीडियो कल तक प्रोवाइड कर चुका हूँ। ठीक है, जैसे ही विज्ञापन आया तैसे ही मैंने आप लोगों को वैसे ही अपडेट दे दी। तो इसी के रिगार्डिंग आप लोगों के इतने सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उन सभी का जो है आंसर्स देने के लिए ये वीडियो आपकी रहने वाली है कि कौन-कौन Form भर सकता है, क्या पेट 2022 वाले कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, जिसने पेट एग्ज़ाम नहीं दिया है 2023 का वो क्या करें। तो सारा सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों यार चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि फार्मा रिगार्डिंग जितनी भी news vacancy updates complete preparation आपको हमारे चैनल Pharma MCQ Hub के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है। तो सबसे पहले फ्रेंड मैं आपको कल वाली ऑफिशियल पीडीएफ दिखा देता हूं, आप लोग यहां पर देख सकते हैं। कल होम्योपैथ भैषजिक मुख्य परीक्षा के लिए भाई बहुत ज़्यादा खुशी हुई बच्चों को जो है, और मुझे भी खासकर जो है Pharma MCQ चैनल की मेहनत और आप लोगों का साथ जो है इस वैकेंसी को ला पाया। बहुत सारे कैंडिडेट जो लखनऊ भी गए थे उन सभी लोगों की मेहनत, तो उन्हीं के बदौलत ये जो है यहाँ पर आप लोगों का विज्ञापन निकल के आया है। और बहुत ही कम टाइम 15 को विज्ञापन निकला है और भाई 20 तारीख से आप लोगों के ऑनलाइन Form भरने शुरू हो गए हैं। सारे डॉक्यूमेंट तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो भाई सबसे पहले आप लोगों का क्वेश्चन है कि कौन-कौन Form भर सकता है, ठीक है। तो उसमें कौन-कौन का मतलब ये है फ्रेंड कि आप पेट 2022 वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे। तो मेरा आंसर रहेगा फ्रेंड जी नहीं, ध्यान से सुन लीजिएगा, जी नहीं। जिसने पेट 2023 का एग्ज़ाम दिया है वही कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है। पेट 2022 का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। अब आप लोग पूछेंगे कि आप कैसे कह सकते हैं सर कि ऐसा है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को विशेष अर्हता ही दिखा देता हूँ जो यहाँ पर दी गई है, जिससे आप लोगों के सारे डाउट जो हैं यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। आप सबसे शुरू में देख लीजिए, यहाँ पर ये दिया हुआ है, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, अतः इस परीक्षा में प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी यहाँ पर तीसरी लाइन से पढ़ेंगे फ्रेंड, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 पेट में सम्मिलित हुए हैं और सम्मिलित हुए हैं, ठीक है। तो वही कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं जो पेट 2023 में सम्मिलित हुए हैं। दूसरा, यहाँ पर कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं सर, एलिजिबिलिटी में स्कोर कार्ड का स्कोर क्या रहेगा। तो फ्रेंड आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर साफ-साफ लिखा है, एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड वेद सकारात्मक स्कोर के साथ जारी किया गया है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 में वास्तविक एब्सोल्यूट स्कोर अथवा नॉर्मलाइज्ड स्कोर में शून्य या उससे कम नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। तो बहुत से कैंडिडेट का ये भी सवाल था कि इसमें जो है सर कट ऑफ कितनी रहेगी, तो भाई मुख्य परीक्षा में आप सभी लोग बैठेंगे, बशर्ते आप लोगों का नंबर जीरो या minus one, minus two, minus three नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोगों का <clears throat> यहाँ पर नंबर एक, दो, तीन जितने भी हैं ऊपर तक, ठीक है, तो आप लोग मिनिमम एक नंबर यहाँ पर चाहिए, ठीक है। मिनिमम स्कोर भी पूछा था, तो मिनिमम एक नंबर आप लोगों को चाहिए चाहिए होगा मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए, ठीक है। जीरो या शून्य नंबर आप लोगों का यहाँ पर नहीं होगा, होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो आप लोगों का हो गया। तीसरा, तो हाँ, सर इसकी प्रिपरेशन कैसे करें और कैसे क्या करें, तो भाई मैंने आप लोगों के ग्रुप में एक जो है सिलेबस शेयर किया हुआ है, तो आप लोग मुझे कंफर्म करके बता दीजिएगा कि वो सिलेबस आप लोगों का ही है होम्योपैथ वालों का, तो जिससे जो है सभी आप लोगों को वीडियो में प्रॉपर एमसीक्यू टाइम में प्रोवाइड करूंगा, सारे सिलेबस को इस चैनल के माध्यम से कवर कर लिया जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> ये तो आप लोगों के हो गए डाउट सारे, ठीक है। और जो है बाकी अभी भी आप लोगों का कोई भी डाउट है तो जो है कमेंट करिएगा। बाकी आप लोगों का एक सवाल और भी था, जिन्होंने पेट का एग्ज़ाम नहीं दिया है वो कैंडिडेट क्या करें। भाई मैं उनसे क्या ही कहूँगा जिन्होंने पेट 2023 का एग्ज़ाम नहीं दिया है, डी फॉर्म होम्योपैथ से पास आउट है, तो भाई मैं उनके लिए यही कहूँगा कि आप लोग अब अपनी अगली वैकेंसी के लिए वेट कीजिए, और अगली वैकेंसी का तो आ, किसी को नहीं पता कि कब तक आएगी, ठीक है। <clears throat> इसीलिए अब से जो भी विशेष आर्ता धारित करता है समूह का और खा में बैठने के लिए, तो भाई आप लोग पेट का एग्ज़ाम देते रहिए, भले ही कितना दूर क्यों ना सेंटर हो, कैसे भी जाना जा, जाना जाए आप लोगों को, लेकिन जो है आप लोग पेट का एग्ज़ाम ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो <clears throat> यही कुछ अपडेट थी, मैंने सोचा आप लोगों को दे दूं। आप लोगों का अब भी डाउट है कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और भाई परीक्षा की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। आप लोग एक बार चैनल के बारे में डिटेल बता दीजिएगा, उसके बाद जो है सिलेबस के बारे में, उसके बाद जो है मैं आप लोगों को रेगुलर वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। उससे पहले मैं आप लोगों को एक जो है आंकड़ा दिखा देता हूँ। तो ये आंकड़ा आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, इतने जो है गर्मी में मैं आप लोगों के वीडियो शूट करता हूँ फ्रेंड। अभी बहुत ज़्यादा गर्मी है और मैं फिर भी वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। और नॉट सब्सक्राइब्ड 57.4% है जो रेगुलर वॉच करते हैं, और सब्सक्राइब्ड 42.6% है जो रेगुलर वॉच करते हैं। तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इस आंकड़े को प्लीज़ बढ़ा लीजिए और ये वाला जो आंकड़ा है 57 वाला, इसे प्लीज़ कम कर दीजिए फ्रेंड। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए, उन्हें सब्सक्राइब करने के बोलिए, क्योंकि अब से परीक्षा रिगार्डिंग जो है जितनी भी आप लोगों को Pharma MCQ Hub के माध्यम से जो है एमसीक्यू के माध्यम से जानकारी और जो है प्रिपरेशन आप लोगों को कराई जाएगी। तो आज का आप लोगों का टारगेट फ्रेंड ये है कि शाम तक ये 57 पॉइंट जो फोर परसेंट है ये 57 बचना चाहिए, और ये 42.6% है ये फोर्टी थ्री हो जाना चाहिए। मात्र इतना सा टारगेट है फ्रेंड, इसे मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड आज की वीडियो यहीं तक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching Pharma MCQ Hub.